हेलो स्टूडेंट्स, हम बीएससी पार्ट फ़र्स्ट के फ़र्स्ट पेपर में कई एनिमल्स कवर करते रहे हैं। उसी क्रम में आज हम एक छोटे से संघ टीनोफोरा के सदस्य बिरोई के बारे में जानेंगे। टीनोफोरा संघ जो है, ये एक बहुत छोटा सा संघ है और बिरोई का सर्वप्रथम हम वर्गीकरण देखते हैं। ये संघ टीनोफोरा का है। इस संघ में मल्टीसेलुलर बाई रेडियली सिमेट्रिकल जंतु होते हैं और सेल टिश्यू प्रकार का शरीर संगठन होता है। ये जंतु या तो स्वतंत्र जीवी होते हैं अथवा सॉलिटरी या एकल होते हैं। प्लेजिक जो समुद्री सतह पर पाए जाते हैं। इनमें दंश कोशिकाएँ पूर्णतः अनुपस्थित होती हैं, लेकिन शरीर पर आठ कंगक पट्टियाँ कोम प्लेट्स पाई जाती हैं। तो ये था संघ टीनोफोरा का संक्षेप परिचय। बिरोई जो है, इसका वर्ग है न्यूडा, यानी कि इसमें स्पर्शक अनुपस्थित है, लेकिन शरीर लंबा व शंकुरूपी होता है, मुख चौड़ा और फेरिंग्स जो है वो लंबी होती है। ऑर्डर इसका है बिरोइडिया और जीनस है इसका बिरोई। संक्षेप में अगर हम देखें तो इस संघ का नाम टीनोफोरा एस्कोल्ट ने दिया था। यह एक सूक्ष्म संघ या माइनर फाइलम है। इसके सदस्य सामान्यतः कॉम जेली या सी वॉलनट कहलाते हैं। हैशचेक 1888 ने दंश कोशिकाओं नीडोब्लास्ट सेल्स के आधार पर सीलेंट्रेटा संघ को स्पोरेंजियार स्पोरेंजियारिया, नीडेरिया और टीनोफोरा नामक संघों में वर्गीकृत किया था। बिरोई संघ टीनोफोरा का प्रतिनिधि जंतु है। बिरोई का अब हम देखते हैं इसकी हैबिट और हैबिटेट। बिरोई पैसिफिक तट के साथ साथ और कैस्पियन की खाड़ी से फ्लोरिडा तक के शीतल जल में पाया जाता है। यह एकल स्वतंत्र जीवी और प्लेजिक सदस्य है जो समुद्र की सतह पर ऊपर तैरता हुआ मिलता है, यानी कि नीचे नहीं मिलता, ये ऊपर की ओर ही उसकी सरफेस पे तैरता रहता है। अब इसकी मॉर्फोलॉजी या एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी अगर देखें तो इसका शरीर जो है वो शंकुरूपी या कोनिकल है और पार्श्व तल से दबा हुआ कॉम्प्रेस्ड होता है। इसकी हाइट जो है वो 10 से 20 सेंटीमीटर होती है और इसका रंग दूधिया या ब्राउनिश पिंक होता है। इस पर टेंटिकल्स नहीं पाए जाते। शरीर का एबोरल सरफेस जो है उसमें संवेदी अंग होते हैं जो ध्रुवीय क्षेत्रों से आवृत होते हैं तथा खंडित मुखीय छोर संपूर्ण रूप से चौड़ा मुख या मुख का बना होता है। इसके अपमुखीय क्षेत्र से शरीर के आधे भाग तक तैरने में सहायक प्लेट्स पाई जाती हैं। इन जंतुओं में विशेष प्रकार की कोशिकाएँ पाई जाती हैं जिन्हें लैसो सेल्स कहते हैं। ये कोशिकाएँ आसंजक कोशिकाएँ हैं जो शिकार को पकड़ने में सहायक होती हैं। इसमें दंश कोशिकाएँ नीडोब्लास्ट सेल्स अनुपस्थित होती हैं। शरीर का मुख्य भाग बड़े मुखपथ स्टोमोडियम कीपक या इन्फंडिबुलम एवं कीपक नालों इन्फंडिबुलर कैनाल से मिलकर बना होता है। अपमुख छोर पर ये सब भाग एक छोटे स्थान पर पुंछित हो जाते हैं या जुड़ जाते हैं। इसके भीतरी भाग में अत्यधिक वर्धित फैरिंक्स या ग्रसनी होती है। ग्रसनी नालें छोटे से अमाशय से निकलकर सतह के निकट तक फैली रहती हैं। ये जंतु कार्निवोरस, मांसाहारी तथा वोरेशस होता है जो क्रस्टेशियन तथा अन्य टीनोफोरा के सदस्यों का भक्षण करता है। बिरोई की विशेषता है कि इसमें कंकाल उत्सर्जन, परिवहन और श्वसन तंत्र अनुपस्थित होता है। तंत्रिका तंत्र विस्तृत होता है तथा अपमुखीय सिरे पर संतुलन से संबंधित संवेदी अंग स्टेटोसिस्ट पाया जाता है। यह जंतु बाइसेक्सुअल होता है। जनन कोशिकाओं का उद्भव एंडोडर्म से होता है। टेस्टिस व ओवरीज डाइजेस्टिव कैनाल्स के पास होते हैं। इसका जीवन चक्र देखें तो इसमें परिवर्धन इनडायरेक्ट होता है।
अप्रत्यक्ष होता है और सिडिपिड लार्वा अवस्था पाई जाती है, लेकिन पीढ़ी एकांतरण या ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन्स अनुपस्थित होता है। परिवर्धन में कायांतरण पाया जाता है जो काफ़ी जटिल होता है। अलैंगिक जनन अनुपस्थित होता है, लेकिन पुनरुद्भवन की क्षमता एवं पीडोजेनेसिस सामान्यतः पाया जाता है। तो ये था हमारा बिरोई और नेक्स्ट एनिमल हम अगले टर्न पे देखेंगे। Thank you.